ओए टॉपर, एक बात बता, जीरो की खोज किसने करी थी?
आर्यभट्ट ने।
अब ये बता कैसे?
कैसे कैसे
बता बता मैथ्स के टॉपर।
तू बता।
मुझे पता होता तो तुझसे पूछता क्या? आया अपने आप को टॉपर बोलने वाला।
एक बार आर्यभट्ट बैठे बैठे अपने रिश्तेदारों के नाम गिन रहे थे जो वक्त पे उनके काम आए। गहरे चिंतन के बाद जीरो की खोज करी थी।
मेरी शक्तियों का गलत इस्तेमाल किया गया बाप।
अगर आर्यभट्ट अभी जिंदा होते तो ये सुनने के बाद वो भी बोलते कि मैंने जीरो की खोज तुम जैसे मोटिवेशनल स्पीकर्स के लिए नहीं किया था। अगर पता होता कि फ्यूचर में ऐसा होने वाला है तो जीरो की खोज ना करता।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
तो hello and welcome back to the channel. मेरा एक सवाल था, दुनिया में ऐसी कौन सी चीज है गाली के अलावा जो जब तक सामने वाले के दिल तक ना लगे तब तक वो किसी काम का नहीं?
I don't know.
Motivation यार। और जो लोग motivation देते हैं उनको हम motivational speaker कहते हैं।
हाँ, ऑब्वियसली।
पहले motivation वही लोग देते थे जो फेमस थे, जिन्होंने अपने लाइफ में कुछ अचीव किया होता था।
बात तो सही है।
लेकिन अब motivation देने के लिए तुमको लाइफ में कुछ अचीव करने की जरूरत ही नहीं है। बस तुमको तीन चीजें चाहिए। पहला, तुम्हारे फोन में one point five G B data. दूसरा, तुमको वीडियो में मोटिवेशनल साउंड इफेक्ट ऐड करना आना चाहिए। तीसरा, जो सबसे जरूरी है, जहां लॉजिक नहीं होता वहां पे भी लॉजिक ऐड करना आना चाहिए। अगर तुमने ये तीनों चीजें कर लिया तो तुम भी बन जाओगे motivational speaker.
अच्छा।
तो आज हम ऐसे ही एक motivational speaker kuldeep singhania के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं आज का विषय वस्तु।
okay. Kuldeep, आप लोगों को मोटिवेट करते हो, इंस्पायरिंग बातें करते हो।
हाँ जी,
आपको अगर आजकल के यूथ को कोई एक हेल्थ टिप देनी है तो वो क्या होगी?
हेल्थ टिप, सत्तर ग्राम की जीभ को कभी भी सत्तर किलो के शरीर पे हावी मत होने देना।
भाई पहले उसका सवाल तो सुन लो, फिर जाके ज्ञान देना। उसने तुमसे हेल्थ टिप्स मांगा, motivation नहीं। मुझे तो motivational speaker का समझ में नहीं आता। तुम्हारा motivation कहीं पे भी निकल जाता, जैसे motivation नहीं पाद हो।
तो भैया आपका फोन।
अरे हो गया काम?
हाँ हाँ।
चल बढ़िया। ये लाइन कैसे आ गई यार इसमें?
अरे वो ले जाते वक्त गिर गया था।
गिर गया था? अबे बात छोटी सी लाइन की नहीं है यार, बात केयर की है।
अरे भैया छोटी सी तो लाइन है।
मैंने जब तेरे को फोन दिया था परफेक्ट कंडीशन में दिया था, कोई लाइन नहीं थी, कोई स्क्रैच नहीं था। अब तू दे रहा है मेरे को चार दिन बाद यूज करके कह रहा है भैया लाइन आ गई, थोड़ी सी बात है, गिर गया था। बात केयर की है यार। आज मैं तेरा कोई सामान लूँ, दो दिन बाद तुझे दूं ऐसा तोड़ फोड़ के या लाइन दे के, तेरे को अच्छा लगेगा? नहीं लगेगा ना। तू अपनी चीज की केयर करता है, अगला आदमी भी अपनी चीज की केयर करता है। अब अगर तू किसी और का सामान लेता है, यूज कर।
चुप करे मैनेजर।
इतना सारा ज्ञान सुनने के बाद वो सामने वाला भी सोचता होगा कि साला कहाँ फंस गया मैं, पैसे देने की जगह एक छोटे से स्क्रैच पे ये साला मुझे खाली फोकट ज्ञान पेल रहा है।
सही बात बोले भैया।
कार्तिक उठी यार।
अरे वाह, वीडियो के स्टार्टिंग में ही लाफिंग साउंड इफेक्ट, मतलब कुलदीप भाई वीडियो बहुत ज्यादा फनी होने वाला है ये कहना चाहते हो या फिर वीडियो देख के हमें हंसना है ये बता रहे हो? लगता है दूसरा वाला ही होगा, वीडियो देख के हमें हंसना है, क्योंकि तुमको भी पता है कॉमेडी तुम्हारे बस की बात ही नहीं है।
गजब बेइज्जती है।
भाई तुम किसके साथ हो, किस मुकाम में हो, अपने लिमिट में हो या नहीं, वो अलग बात है। अभी मुद्दे की बात यह है, ऐसे बिना किसी के कंसर्न उसका वीडियो बनाना गलत बात है।
What?
जी हाँ, यहाँ पे साफ नजर आ रहा है कि उर्फी दीदी बस पिक्चर क्लिक करवाने के लिए आई है, लेकिन भैया जी ने क्या करा, उसका वीडियो बना लिया विदाउट हर कंसर्न। सिर्फ इतना ही नहीं, उस वीडियो को Social media में अपना ज्ञान ऐड करके पोस्ट भी कर दिया, तो वो सही कैसे हुआ? और रही बात लिमिट की, अगर इस वीडियो से भैया जी हमें लिमिट सिखा रहे हैं तो ये वाले वीडियो से हमें क्या सीखना चाहिए?
गजब टोपीबाज आदमी हो।
कितना शानदार पेड़ है ना, सोच कितने का होगा?
कम से कम एक दो लाख।
एक दो लाख। और ये ये पत्ती कितने की होगी?
इसकी कोई कीमत नहीं है।
क्यों? ये भी तो इस पेड़ का हिस्सा है।
लेकिन ये अपने पेड़ से अलग हो गया ना।
कुछ समझे?
क्या?
जब तक अपने परिवार के साथ हो कीमत है, जिस दिन परिवार से दूर हुए कीमत खत्म।
ओ ज्ञानी बाबा, अगर फैमिली से दूर होने से इंसान का कोई वैल्यू नहीं रहता तब तो लड़कियों को शादी ही नहीं करना चाहिए, क्योंकि शादी करने के बाद लड़कियां खुद का फैमिली छोड़कर किसी दूसरे के फैमिली में जाते हैं। एंड अकॉर्डिंग टू you, खुद के फैमिली से दूर मतलब इंसान का कोई वैल्यू नहीं रहता, तो लड़कियां शादी करे ही क्यों, खुद का वैल्यू खोए ही क्यों?
कुलदीप मुझे घर का डिजाइन कंप्लीट करके तुरंत मेल करो अभी।
सर उसमें एटलीस्ट अभी दस से पंद्रह मिनट का काम बाकी है।
मुझे नहीं पता, कंप्लीट करके तुरंत मेल करो अभी।
ठीक है सर, भेज दिया।
ये क्या है कुलदीप, इसमें तो अभी काफी काम बाकी है।
सर एक कहानी सुनाता हूँ आपको। मेरा एक दोस्त है, उसे स्पाइडरमैन के स्केचेस बनाने का बड़ा शौक।
कुलदीप भाई को लगता है कि वो इतना बड़ा motivational speaker है कि अगर कहीं पे जॉब कर रहा होता तब भी अपने बॉस की गलतियों पे उसको ज्ञान दे देगा।
मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस।
भाई कुत्ता पालो, बिल्ली पालो, लेकिन गलतफहमी ना पालो।
ठीक है
भाई, जितना टाइम तुमको एक ज्ञान देने में लगता है ना, उतने टाइम में कंपनी तुम्हारे जैसे दस को निकाल के बीस को अपॉइंट कर देगी।
Oh yes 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 yes, you are right, you are right, you are right.
यही तो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ ऑब्वियसली कि अगर आप चाहते हैं आपके एम्प्लॉय से क्वालिटी काम, तो आपको उन्हें उस अनुसार टाइम भी तो देना पड़ेगा।
ये जो ज्ञान दे रहे हो, कभी इसको खुद पे अप्लाई किया है?
नहीं।
लग ही रहा था। पहले खुद के वीडियोज में और खुद पे अप्लाई करके क्वालिटी काम दिखाओ, फिर जाके मानेंगे।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
डॉक्टर साहब, आप बिना दर्द के भी दांत निकाल लेते हैं?
नहीं।
मैं निकाल लेता हूँ।
कैसे?
क्या जोक था, मेरा तो पात निकल गया।
लेकिन एक सेकंड,
ये वाला जोक कहीं सुना सुना सा नहीं लग रहा है।
डॉक्टर अंकल, डॉक्टर अंकल, आप आप बिना दर्द के दांत निकाल सकते हैं? नहीं बेटा, थोड़ा बहुत तो दर्द होता है। मैं बिना दर्द के दांत निकाल सकता हूँ। हाँ निकालो।
कुछ तो खुद का ओरिजिनल बनाओ, या तो व्हाट्सएप फॉरवर्ड जो ज्ञान पेल रहे हो या फिर किसी दूसरे का कंटेंट कॉपी करके उसको पेश कर रहे हो।
हाँ तो
तो कुछ नहीं भाई, तुम अपना जारी रखो। और वैसे भी तुम रील शॉर्ट्स वालों को कॉपी पेस्ट के अलावा आता ही क्या है।
सही बात है।
किसे मुश्किल मेरी गाड़ी दे मेरी दे मेरी गाड़ी देना, आइंदा से मेरी चीजों को ये हाथ भी मत लगाना।
घड़ी किसकी थी?
उसकी।
बिना पूछे ली थी?
हाँ।
अच्छा, तेरा फेवरेट खिलौना कौन सा है?
Remote control car.
सोच अगर तू आज घर पहुंचे और वो रिमोट कंट्रोल कार मैं लेके गायब हो जाऊं, वो भी तेरे को बिना बताए, कैसा लगेगा?
बहुत बुरा।
बहुत बुरा लगेगा ना, उसको भी बुरा लगता है। हाँ, आज कसम खा ले कि चाहे कुछ भी हो जाए किसी के भी सामान को बिना पूछे टच नहीं।
बात तो एकदम सही है, लेकिन कुलदीप भाई ये वाला ज्ञान खुद पे अप्लाई करके दूसरों का कंटेंट कॉपी पेस्ट करना बंद भी कर दो।
मेरी मर्जी।
हाँ वो भी है, तुम्हारी मर्जी। और वैसे भी तुम्हारा पूरा करियर दूसरों का कंटेंट कॉपी पेस्ट करने से ही तो चल रहा है।
साला गर्दा उड़ा दिए।
तू क्या कर रहा है लाइफ में? ना तेरे घर वालों से बनती, ना तू जॉब करता, ना तू पढ़ाई करता, और तुझे तेरी गर्लफ्रेंड भी छोड़ के चली गई।
अबे यार मुझे थोड़ी देर अकेला छोड़ दे प्लीज।
अबे तेरा दोस्त हूँ इसलिए तुझे आईना दिखा रहा हूँ। शक्ल देख शीशे में अपनी और पूछ अपना आप से क्या कर रहा है तू लाइफ में।
ओ गूगल के सी ई ओ, थोड़ा संभल कर। और लोगों को उनकी असलियत दिखाने के लिए जब भी शीशा हाथ में उठाया करो, पहले एक बार खुद देख लिया करो, फिर दूसरों को दिखाया करो।
कुलदीप भाई ये सेम चीज मैं भी तुमसे कहना चाहता हूँ। तो बस यार आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर कर देना, चैनल पर नहीं हो तो फॉर चैनल को सब्सक्राइब करते जाना and also follow me on Instagram at the bitter words underscore eleven. तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।